रखाल ü. आज में बात करएंगी गलसरीन के बारे में खर्दियू में ग्लसरीन, प्रूखी टालिए वर शमाने तिनु प्रकार की त्वचा पर असर दिखाती है। आपकी त्वचा रूखी वह बेजान है, इसकीन पर जूरिया पड़ गया है, पिंपल है, तो ग्लिसरीन आपके लिए बहुत ही उपयोगी स्वावित होगा। नियमित रूप से ग्लिसरीन को त्वचा पर लगाने से त्वचा की रंग में निखा रहाता है। अगर आप ग्लिसरीन का प्रयोग अपने स्कीन पे नियमित रूप से करती हैं, तो आपका स्कीन साप, सुंदर और बेहद मुलायम वह चमकदार बना रहेगा हमेशा के लिए। आए जानते हम ग्लिसरीन का इस्तमाल कैसे करेंगे। आपको लेना है रोजवाटर यानि गुलाब जल, इसके बाद आपको लेना है ग्लिसरीन, और आपको लेना है आधा निबू, और साथ में लेना है आपको एक कटोरी, आपको लेना है रोजवाटर, दो चममच, और आपको लेना है ग्लिसरीन, आधा चममच, और एक चममच आपको निबू का रस लेना है फ्रिंस ये मैं नॉर्मल एसकिन के लिए बता रही हूँ अगर आपका एसकिन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप गलिसरीन एक चमश लेंगे अगर आपका एसकिन बहुत ज़्यादा ओयली है तो आप 4-5 बून गलिसरीन का लेंगे फ्रिंस आप मेरे चैनल पे नया है तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा अब इसमें हम निबू करस मिक्स कर देंगे फ्रिंस गुलाब जल हमारे सकिन के लिए बहुत फायदे मंद होता है अगर आप इसका इस्तमाल कर रहे हैं तो आपको पता होगा और गलिसरीन गलिसरीन एंग सकिन की जूरिया जो फाइन लाइन हो जाता है उसे कम करेगा ड्राइनस को दूर करेगा और चहरे पर एक शायं लेकर आएगा फ्रेंस इसे लगाना कैसे है आपको कॉर्टेन लेना है और कॉर्टेन को इसमें डिब कर लेना है और अपने फेस मेर लगा लेना है इसमें नीबू का रस हम एड़ किये हैं नीबू जो काले दाग धब्बे आपके स्किन पे पड़ गया है उसे रिमोफ करेगा फ्रेंज आप चाहे तो इसे एक एस्प्रे बॉटल में इसे अस्टोर करके भी रख सकते हैं दो से तीन दिन के लिए आपको इसे रात में सोने से पहले अपने चेहरे पे लगाना है कुछ इस तरह से स्प्रे कर लेना है और एक मिनट के लिए हलकी मशाज करना है आपको उसके बाद रात भरत के लिए ऐसी तरह से छोड़ देना है और सुबह उटके गुनगुने पानी से आपको धो लेना है प्रेंज पहली बार आप टेस्ट जरूर कर ले ताकि आपको कोई साइड इफेक्ट ना हो फिर इस वीडियो पसंद आ तो वीडियो को लाइक सेर सब्सक्राइब कर लिजेगा थांक्स फॉर वाचिंग